Hello everyone, welcome to Priti Nursing Center. आज हम GNM second year medical surgical nursing first subject से कुछ exam पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में बात करेंगे। तो हम स्टार्ट करते हैं कुछ टर्म्स के साथ, जैसे Enuresis. Enuresis का मतलब है bed wetting. Bed bed wetting मतलब रात के वक्त अगर किसी व्यक्ति के शरीर में उनका उनके यूरिनरी ब्लडर जो होता है उस पर कंट्रोल न रहना, किडनी जो यूरिन रिलीज करती है वो यूरेटर के माध्यम से यूरिनरी ब्लडर में आता है। यूरिनरी ब्लडर में स्फिंक्टर होते हैं, मसल्स होते हैं जो वॉलेंट्री तरीके से काम करते हैं। मतलब हम जब चाहते हैं तब यूरिन पास होता है। जब एक व्यक्ति नहीं चाहते हैं तो सामान्य स्तर पर एक व्यक्ति के न चाहने से उसका यूरिन पास नहीं होता है। सो जब तक यूरिन पास करने के लिए एक व्यक्ति स्वयं नहीं चाहते हैं तब तक स्फिंक्टर खुलते नहीं हैं, तब तक वो यूरिन यूरिनरी ब्लडर में वो यूरिन स्टोर रहते हैं। किसी कारणवश कुछ व्यक्तियों में देखते हैं कि रात के वक्त जो यूरिनरी ब्लडर का कंट्रोल है वो वॉलेंट्री नहीं रह जाता है, मतलब इनवॉलेंट्री तरीके से यूरिन पास होना स्टार्ट हो जाता है। अगर ये सिर्फ रात के वक्त हो रहा है तो हम उसको Enuresis कहते हैं। ये ज़्यादातर बच्चों में देखते हैं कि रात के वक्त उनका यूरिन अपने आप रिलीज हो जाता है तो हम उसे Enuresis कहते हैं। ओके, नेक्स्ट है Hypovolemia. Hypovolemia यहाँ पे ईमिया का मतलब ब्लड है, वॉल का मतलब वॉल्यूम है और हाइपो का मतलब कम है। तो Hypovolemia का मतलब ब्लड में फ्लूइड का मात्रा जो है वो बहुत कम हो जाती है, तो ऐसी अवस्था को Hypovolemia कहा जाता है। वो किसी कारण किसी भी कारणवश हो सकता है, जैसे किसी का एक्सीडेंट हो गया हो और बहुत सारा ब्लड बाहर बह जाती है, या फिर किसी का किसी को डायरिया हो रहा है तो ब्लड तो कोई ब्लड की तो कोई भी कमी नहीं हो रही है, लेकिन ब्लड तो बाहर नहीं बह रहा है, लेकिन डायरिया की वजह से फ्लड लॉस होना स्टार्ट हो जाता है। मतलब किसी भी कारणवश ब्लड में फ्लूइड बहुत कम हो जाए तो उस अवस्था को हम कहेंगे Hypovolemia. ओके, तो यहाँ पे कुछ टॉपिक्स के साथ कोशिश की गई है कि आपको exam पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स को समझाया जा सके। Thank you.